इसमें प्रश्न तीन जो है वो Rachna ke adhar par vaky bhed वाले प्रश्न है। इसमें पांच प्रश्नों में से चार के उत्तर हमको देना है, फोर मार्क्स इसमें मिलेगा। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग इसका जो समरी है और इसका जो सार है कि जो Rachna ke adhar पर vaky bhed कैसे होते हैं, क्या-क्या चीज़ों को हमको ध्यान देना है, उसको अच्छे से समझ जाते हैं, फिर बहुत ईजी वे में ये बन जाएगा। देखिए, वाक्य में अगर सरल वाक्य है तो एक ही कर्ता एक ही क्रिया होगा, इसमें कोई भी उपवाक्य जुड़ा नहीं होगा। संयुक्त वाक्य को पहचानने के लिए जो उसके योजक हैं उसको हमको ध्यान में रखना है। ये हैं या, वा, अथवा, इसलिए, और, किंतु, परंतु, लेकिन, तथा, एवं आदि। ये सब जो है ना योजक शब्द जो हैं संयुक्त वाक्य में होते हैं। याद रखिएगा, एक और चीज़ है, संयुक्त वाक्य में दोनों वाक्य स्वतंत्र होते हैं, वाक्य जो है ना एक दूसरे के ऊपर आश्रित नहीं होते। अब इसके बाद देखिए मिश्र वाक्य में, मिश्र वाक्य में वाक्य जो है ना एक दूसरे के ऊपर आश्रित होते हैं। एक प्रधान मुख्य उपवाक्य होता है और एक दूसरा जो है ना उसके ऊपर आश्रित उपवाक्य होता है। इनमें जो शब्द मिश्र वाक्य को जोड़ते हैं उनमें की है, याद रखिएगा की बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उतना, जो, वैसा, क्योंकि, वहाँ, तब, जहाँ, वहाँ, उधर, अगर, यदि, तो, यद्यपि, तथापि, जहाँ, जिधर, जितना, जैसा आदि जो शब्द है ना वो मिश्रित वाक्य में प्रयोग होते हैं। तो इनको आप बिल्कुल याद कर लीजिएगा, जहाँ पे भी देखेंगे वहाँ पे तुरंत आपको मिश्र वाक्य पे टिक लगा देना है। इसमें प्रश्न एक का क है, भारतीय नौसेना को विध्वंसक पोत मिलने वाला है। तो देखिए इसमें जो है ना एक ही कर्ता है और एक ही क्रिया है, इसीलिए ये जो पहला है ना ये सरल वाक्य है, ये तो बहुत इजी है। ख में देखिए, गोविंद भोग के अलावा चावल की एक और दुर्लभ किस्म है। तो यहाँ पे देखिए कर्ता जो है ना ये पूरा का पूरा है, गोविंद भोग के अलावा चावल की एक और है ना, ये पूरा का पूरा कर्ता का रोल को अदा कर रहा है। तो इसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा कि और है, तो यहाँ पे और जो है ना वो योजक चिन्ह नहीं है, दो वाक्यों को नहीं मिला रहा है, ये जो है ना एक ही वाक्य है, इसीलिए ख जो है ना ये भी सरल वाक्य होगा। इसके बाद ग देखिए, यदि आप लेखक बनना चाहते हैं तो अपने लेख इस पते पर भेजें। तो देखिए इसमें यदि का प्रयोग हुआ है, हम लोग जानते हैं कि यदि का प्रयोग हो तो का प्रयोग हो तो वो मिश्र वाक्य होगा, इसीलिए ग जो है ना ये मिश्र वाक्य है। और यहाँ पे ध्यान से देखेंगे ना तो वाक्यों की निर्भरता है। यदि आप लेखक बनना चाहते हैं, जैसे इस वाक्य को आप बोलेंगे तो आपको दूसरा वाक्य बोलना ही पड़ेगा कि अगर आप लेखक बनना चाहते हैं तो इसके बाद क्या, ठीक है। इसीलिए इसमें जो सरल वाक्य है ना, जो क्वेश्चन पूछा है कि उपयुक्त कथनों के आधार पर सरल वाक्य वाला विकल्प चुनिए, तो इसमें सरल वाक्य क और ख होगा, तो इसका ऑप्शन सी जो है ना वो करेक्ट होगा। इसके बाद इसका दूसरा प्रश्न देखिए, इसमें कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड से मिलाना है।
जो स्तंभ पहला है और स्तंभ दूसरा है, उसमें क में सरल वाक्य बोलता है, ख में संयुक्त वाक्य बोलता है और ग में मिश्र वाक्य बोलता है। तो देखिए यहाँ पे तीन वाक्य दिए हुए हैं। पहला है, मैंने अभ्यास किया इसलिए सफलता मिली। तो देखिए इसमें मैंने अभ्यास किया सफलता मिली, दोनों के दोनों स्वतंत्र है ना, इनको इसलिए के द्वारा जोड़ा गया है, इसीलिए ये जो है ना फर्स्ट वाला जो वाक्य है ये संयुक्त वाक्य होगा। उसके बाद दूसरा वाक्य देखिए, यदि जांच की होती तो खराब सामान ना आता। इसको ध्यान से पढ़िए, यदि जांच की होती तो इसके बाद कुछ ना कुछ वाक्य तो आएगा ही आएगा ना, तो ये वाक्यों में निर्भरता को बताता है। तो इसका सेकंड जो है ना वो मिश्र वाक्य है। और थर्ड नंबर देखिए, शिक्षार्जन मेरे लिए मज़ेदार अनुभव रहा। तो ये जो शिक्षार्जन है वो मेरे लिए मज़ेदार अनुभव रहा, इसमें एक ही करता है, एक ही क्रिया है, है ना। तो हंड्रेड परसेंट क्या है, ये सरल वाक्य है। तो ये जो है सरल वाक्य हो जाएगा। इसमें क का थर्ड और ख का फर्स्ट और ग का सेकंड, तो इसका ऑप्शन सी जो है ना वो करेक्ट होगा। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर, इसमें दो कथन दिए हुए हैं। यह इकाई कविताएं गुनगुनाने के बारे में है और इसका ख है, यह इकाई इस बारे में है कि कविताओं को कैसे गुनगुनाया जाए। अब इसमें प्रश्नों को देखिए, इसमें ऑप्शन ए बोलता है कि कथन क उपवाक्य और कथन ख मिश्र वाक्य है। तो यहाँ पे देखिए पहला जो वाक्य है ना, यह इकाई कविताएं गुनगुनाने के बारे में है, ठीक है। तो ये कौन सा वाक्य है? ये जो है ना सरल वाक्य है, याद रखिएगा, क्योंकि इसमें एक ही करता है और गुनगुनाना एक ही क्रिया है। उसके बाद जो ख है, ख में जैसे कि हम जानते हैं कि की का प्रयोग हुआ है और की जो है ना वो मिश्र वाक्य में प्रयोग होता है, जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ। तो ख यहाँ पे मिश्र वाक्य है और क जो है ना वो सरल वाक्य है। अब इसके ऑप्शंस को देखेंगे तो जैसे कि पहले ऑप्शन को हम डिस्कस कर चुके हैं तो ये तो इनकरेक्ट होगा। इसमें बोलता है कि कथन का उपवाक्य और कथन का मिश्र वाक्य है। कथन का जो है ना वो मिश्र वाक्य है, लेकिन कथन का जो है ना वो सरल वाक्य है, ना कि उपवाक्य है। बी देखिए, कथन का सरल और कथन ख संयुक्त वाक्य है। तो कथन का तो सरल वाक्य है, लेकिन कथन ख जो है ना वो मिश्र वाक्य है, ना कि संयुक्त वाक्य है, इसीलिए इसका बी भी इनकरेक्ट होगा। अब इसका सी देखिए, कथन का संयुक्त और कथन ख मिश्र वाक्य है। तो देखिए कथन का जो है ना वो संयुक्त वाक्य नहीं है, इसीलिए सी भी इनकरेक्ट होगा। लेकिन डी देखिए, डी बोलता है कथन का सरल और कथन ख मिश्र वाक्य है, तो इसका ऑप्शन डी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट होगा।
इसके बाद इसमें चौथा नंबर को देखिए, इसमें का है कि पेड़ पर चिड़िया बैठी है, उसके बाद खाली स्थान वह कुछ गा रही है, इसको संयुक्त वाक्य में कन्वर्ट करना है। ख है खाली स्थान ही चिड़िया पेड़ पर बैठी, खाली स्थान ही गाने लगी, इसको जो है ना मिश्र वाक्य में हमको बदलना है। इसका प्रश्न देखिए कि कोष्टक में दिए गए निर्देशानुसार वाक्यों को पूरा करने के लिए सही विकल्प चुनिए। इसमें में बोलता है कि क में और उपयोग होगा और ख में ज्यों त्यों। तो देखिए क में तो और उपयोग होगा ही होगा, क्यों? क्योंकि पेड़ पर चिड़िया बैठी है वह कुछ गा रही है, दोनों स्वतंत्र वाक्य हैं और और को जोड़ देंगे तो ये जुड़ जाएगा कि पेड़ पर चिड़िया बैठी है और कुछ गा रही है। लेकिन ख देखिए, ज्यों ही चिड़िया पेड़ पर बैठी त्यों ही गाने लगी, बिल्कुल सही है। जैसे ही चिड़िया जो है ना पेड़ पर बैठी वैसे ही वो गाने लगी, इसीलिए इसका ऑप्शन ए जो है ना करेक्ट होगा। अब पांचवा नंबर प्रश्न देखिए कि मुझे प्रथम आना था, खालिस्तान नहीं आ सकी। उपयुक्त वाक्य को संयुक्त वाक्य बनाने के लिए उचित संयोजक चुनिए। तो इसमें देखिए ए बोलता है एवं, क्या एवं यहाँ पे जम रहा है कि मुझे प्रथम आना था एवं नहीं आ सकी, बिल्कुल नहीं जम रहा है, तो ऑप्शन ए जो है ना इसका इनकरेक्ट होगा। बी देखिए वरन, मुझे प्रथम आना था वरन नहीं आ सकी, ये भी इनकरेक्ट है। सी देखिए मुझे प्रथम आना था बल्कि नहीं आ सकी, ये भी गलत है। लेकिन डी देखिए मुझे प्रथम आना था लेकिन नहीं आ सकी, इसका डी जो है ना बिल्कुल करेक्ट होगा।